प्रदीश के सभी जनपदों में बीजेपी की ओर से चलाय जा रहे प्रबुद्ध सम्मेरन में हिस्सा लेने जहासी पहुची केंद्रिय मंत्री ने ओम प्रकाश राजबर से जुड़े सवाल का जवाब देते हुए कहा कि वे जो कुछ भी है भाजपा के कारण है ओम प्रकाश राजबर आज जो कह रहे हैं वो मौका भी उन्हें भाजपाने दिया है उनके गाओं के बाहर उन्हें कोई नहीं जानता था मुझे लग रहा है कि आज जो ओम प्रकाश राजबर जी बोल रहे हैं यह मौका भी भारती जनता पाटी नहीं दिया है नहीं उनके गाओं में छोड़के कोई जानता भी नहीं था पूरवांचल में दो तिन जन्पदों में जानते होंगे चार विदायक चुनके आ गए तो भारती जनता पार्टी के कारण है अब इस बार चुनके आ जाएं तो पता चाले देखिए यह सब्द कह करके प्रभुद्द लोगों का अपमान किया गया है ठीक पूरे पूरे प बिचर देखिए आप मैं आपसे अंरोध करती हूं बारावार कि रसी मंत्री ने बैट करके बात किये मैं आपसे एक सवाल पूछ रहे हूं आप से खाहर अब जो कंफियूंज है उनके लिए नहीं के सरकां ने पूरा श्पिस्ट करना दियार इन्श एजोश बंद नहीं हुई हैं किसान को मंडी से मुक्त किया गया है सब्सकंता है कि सौन आपनेरे शायो सकता है तो किसान को मंडी में बांद के रखना चाहिए ये विपक्ष क्या चाहता है हम सरकार में पालिया मिंट में जिस तरह से विपक्ष ने पालिया मिंट को हंगामे के बली चड़ा दिया मैं पूछना चाहती हूं सरकार करसी पर चर्चा करने के लिए तया सरकार हर विशे पर चर केंद्रिय मंत्री ने राजबर पर एक के बाद एक कई निशाने साधते हुए कहा कि पुरवांचल में उन्हें दो तीन जन्पदों में लोग जानते होंगे वही राजबर के 5 सीम और 20 डेप्टी सीम वाले बयान पर केंद्रिय मंत्री ने कहा कि वो चाहे तो पूरे प्रदेश को सीम बना दे हमारे सरकार में काम करने की एक पद्दती है जिसकी जादा महत्वकांशा होगी उसका कोई कुछ नहीं कर सकता जासी से माय भारत ले शकील अली हाशमी की रिपो